हेलो दूसरों, 4G टेक्नलोजी किस तरह से हमारी लाइफ का हिस्सा बनी वो तो आपको ध्यानी होगा किस तरह से धीरे धीरे 4G टेक्नलोजी जब इंडिया में आ गई उसके बाद हम लोगोंने 4G स्मार्टफोन को पर्चेस करना शुरू किया और उसी की ध्यान में रखते हुए चाइनीज कंपनियों ने भी इंडिया में 4G स्मार्टफोन नए नए फ्रीचर के साथ में नए नए फंक्शन के साथ में लाकर बागी कंपनियों के चक्के चुड़ा दिये लेकिन 5G टेक्नोलोजी के साथ में थोड़ा सा यार डिफ्रेंट चलाएगी 5G टेक्नोलोजी अभी मार्केट में नहीं आपा रही है लेकिन 5G टेक्नोलोजी बेजड स्मार्टफोन मार्केट में लगातार एक के पीछे एक दस्तक देने की कोशिश कर रहे है ऐसे में कोई क बाहर किसी ऐसे कंट्री में ना चला जाए जहाँ पर कि 5G टेक्नोजी एविलेविल हो और वहाँ पर हम अपनी स्मार्ट फोन का यूज कर सकें लेकिन इंडिया में फिर भी कस्टमर्स बहुत ही समझदार हैं ऐसे में कस्टमर्स थोड़ा सा हाथ को टाइट करके उनी उस पर ज़ादा ध्यान दे रहा है जो कि वो 2-3 साल के अंदर तक यूज कर सकते हैं जब तक कि 5G नहीं आ रहा है तो ऐसे में 5G इंडिया में फिलाच चोड़ते हैं लेकिन फिर भी शाओमी ने पहला 5G स्मार्ट फोन मी 10 5G कर दिया है इंडिया में लांच लेकिन यही पर शाओमी नहीं रुकने वाला है लगाता पिछले हफते में तो उसने धमागा कर रखा है एक के बाद एक नए अपने गैजिट्स हैं उसको लांच कर रहा है और ऐसे में नया एनोंटमेंट चाइना में उसने कर दिया कि रेड्मी K30 सीरीज का 5G वर्जन लाने जा रहा है 11 मे बारे में बात कर लें जो अभी तक कबर आई है कुछ बहुत जादा फोन के अंदर की डीटेल उसके फीचर स्पेसिफिकेशन को लेकर सामने नहीं आई है लेकिन फिर भी इसके जो अंदर प्रोसेसर यूज किया गया है उसके बारे में एनौंसमेंट हो गया है क्वाल कॉम स्नेपडेगन 768G चिपसेट अभी तक ये लॉंच नहीं हुआ है आपको दादू SD 765G चिपसेट का ही अपग्रेड बर्जन है इसमें क्लॉक स्पीड में हमें चेंजिस देखने को मिलेगे जिसके की परफॉर्मेंस भी थोड़ी बेतर और बैटरी लाइब भी थोड़ी इ सेंसर मिल सकता है उसके अलाबा 8 मेगा पिकसल का अल्ट्रा वाइड एंगिल और 7 में 5 मेगा पिकसल का मैक्रो सेंसर मिल सकता है आते हैं डिस्प्ले की तरफ तो यहाँ पर कमपनी ने वही अपनी पुरानी LCD डिस्प्ले यूज की है लेकिन कमाल ये है कि कुछ चेंज करने जा रही है रेड मी में शाओमी इस बार के LCD डिस्प्ले में ही आपको मिलने वाला है अंडर डिस्प्ले फिंगर प्रिंट स्कैनर अभी तक हम लोग एमुलाइट डिस्प्ले पे ये बात करते थे लेकिन ये रियूमर साबित होगा या हकीकत होगा कि LCD पैनल पे भी हमें इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट सेंसर चाओं भी लाके दिखा सकता है इस एफोर्डेबल प्राइस में इंतजार करते हैं 11 मेगा कंफर्म हो जाएगा सारे परदे उड़ जाएंगे अफवाहों से उसके अलाबा डिस्प्ले पर ही आपको मिलेगी पील टाइप पंच होल जहा हमें बैटरी भी बड़ी चाहिए साथ में इस फोन के एक और चर्चा चल रही है कि ये फोन K30 5G स्पीड एडिशन ना होकर अभी तक जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे कि रेड भी K30i स्मार्टफोन कंपनी लाने जा रही है ये उसी का रीनेम वर्जन है कंपनी निसक मार्केट में एविलेबल हैं मी मिक्स 3 सीरीज और मी 10 5G तो इंडिया में भी आही चुका है बाकी इस K30 5G स्पीड वर्जन को लेके कंपनी क्या डिसाइड करती है गलोबली इस फोन को लेके आएगी या सिर्फ चाइना तक ही ये फोन मेहदूद रहेगा और गलोबली अग जार एक चीज़ तो कंफर्म है कि शाओं भी रेड भी सेंगों भी किसी के आप बात कर लें लेकिन 5G टेक्नलोजी के फोन इस तरह से सर पे सवा रहे हैं कि टेक्नलोजी बले ही हमारे नस्दीक से नस्दीक अभी नहीं हो हम लोग सिर्फ उसको वीडियो में देखते हो या खबरों में पढ़ते हों लेकिन फोन हमारे हाथ में पहले से आती चले जा रहा है और जब तक उसका यूज का नंबर आएगा फोन शायद हमें रिप्लेस ही करने पड़ जाएंगे क्योंकि इतना लंबे समय तो फोन कभी भी हमारा साथ शाहिदी दे पाएं तो फलाल वीड लाइगे जो शेयर कीजिए इंवाइट कीजिए अमने फ्रेंड साथ और जाता है तो कली चाहां सब्सक्राइब और हो भी नहीं कर घंड को ने दुरू दवा दीजे ताकि अगल यह आनल वीडियो न रुस्टेन आपको मिल सेके तो पर मैं खेला कीज़ दिन मेरे चैनल इंड साथ नबाइब